दोस्तों, ठंडों के मौसम में अक्सर जो है किसी भी व्हीकल को ड्राइव करना रोड पे थोड़ा सा ज़्यादा चैलेंजिंग रहता है गर्मियों के मौसम में। और ये चैलेंजेस तब ज़्यादा बढ़ जाते हैं जब आपके पास होता है एक बड़ा हैवी Commercial vehicle, क्योंकि सबसे पहले साइज उसका बड़ा होता है, फिर उसमें जो लोड होता है उसकी भी जिम्मेदारी आपकी होती है। तो आज की Video में ज़रा कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ में शेयर करूंगा जो कि आपकी विंटर ड्राइविंग स्टाइल को और भी Improve कर सकती है। आप जानते हैं अगस्त चल रहा है, सितंबर के बाद अक्टूबर से सीधे ही जो है ठंड जो है यहाँ पे स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपकी जो है ड्राइविंग स्टाइल जो Winters के टाइम में वो काफ़ी Improve कर सकती है। सबसे मेन चीज़ पहली जो कि बात करेंगे विंडशील्ड। विंडशील्ड आपकी गाड़ी की सबसे जो है मेन चीज़, आपकी जो है फ्रंट का जो रोड का पूरा जो है आपका जो है विज़न आपका पूरा क्लियर आपको देखने को मिलता है कि रोड पे क्या गाड़ी कैसी चल रही है। तो आपकी विंडशील्ड गाड़ी की प्रॉपर क्लीन होनी चाहिए, साइड मिरर्स आपके प्रॉपर होने चाहिए गाड़ी में, वो भी क्लीन होनी चाहिए, और time to time wipers proper जो है आपके वर्किंग कंडीशन में हमेशा रहने चाहिए, जो कि आप जो है विंड आपकी जो है स्क्रीन वो जो है टाइम टू टाइम आप जो है साफ़ करते रहें। तो एक मेन चीज़ ये। साथ ही साथ जो है ठंडों के मौसम में अक्सर फॉग रहती रहती है जो है रोडों पे, तो आपकी नज़र फ्रंट वाली जो गाड़ी के ब्रेक लाइट पर रहनी चाहिए, क्योंकि गाड़ी से पहले वो ब्रेक लाइट पहले आपको दिख जाती है, तो इससे आपको डिस्टेंस का पूरा मेज़र हो जाएगा कि गाड़ी कितनी दूर खड़ी है। साथ ही साथ अपनी गाड़ी के जो है आप प्रॉपर जो है हेडलैम्प्स, टेल लैम्प्स और जो है इंडिकेटर्स ये भी चेक करें, प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में होने चाहिए। साथ ही साथ जो है आप अपनी जो है इंटीरियर कैबिन में बहुत बार जो है फ्रंट विंड स्क्रीन पे आपकी फॉग जम जाती है, तो इसे आप कम करने के लिए एयर कंडीशन एसी का भी जो है यूज़ कर सकते हैं। तो एक मेन चीज़ ये रहती है। इसके बाद गाड़ी तो आपको ध्यान से चलानी चलानी है। कई बार ऐसी रोड आ जाती हैं, sharp turns, hair pin bends हो जाते हैं जहां आपको फिसलन ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ऐसे में गाड़ी की स्पीड कम रखें, एकदम ध्यान से चलाएं, जिससे कि आप जो है ऐसे शार्प टर्न्स पे जो है गाड़ी से जो है कंट्रोल भी ना खो सकें। और साथ ही साथ क्रॉसिंग ब्रिजेस पे भी आपको ऐसी कंडीशन मिलेगी, तो स्पीड कम रखें गाड़ी की। साथ ही साथ जो है आपको जो है स्नो, जैसे आपके रोड पे आपके कई बार आप बर्फीले वाले रोड पे चले जाते हैं, तो इसमें जो है ट्रैक्शन खोने का जो है गाड़ी के जो है टायरों का बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो इसके लिए आप जो है गाड़ी के इंजन ब्रेकिंग का भी आप जो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेन ऐसी जो है स्लीपी एरियाज़ पे जो है बर्फ़ वाले एरियाज़ पे आपको गाड़ी की जो है यहाँ पे टायरों की जो है ट्रैक्शन ना खोना है तो आपको स्पीड काफ़ी कम रखनी है और ब्रेकिंग का भी जो है आपको धीरे धीरे इस्तेमाल करना है। और साथ ही साथ जो है ब्रेकिंग आपको आराम से तो लगानी लगानी है। टाटा का आपका जो है टी सोलह एस एल अल्ट्रा एक ऐसा व्हीकल है जिसमें कि बड़ी शानदार technology, graduate valve control spring जो है ब्रेक चैम्बर इंटीग्रेटेड टेक्नोलॉजी जो रियर ब्रेकिंग के साथ में आ जाती है। और एबीएस एक तरीके से जो आप जानते ही हैं एंटीलॉक ब्रेकिंग सिस्टम, ब्रेकिंग में काफ़ी एक शानदार सेफ्टी आपको अब तो टू व्हीलर में तक मिल रहा है। पर सेकंड के हिसाब से जो है आपकी इसमें ब्रेक अप्लाई होती है, तो स्किडिंग के चांसेस इसमें बहुत कम रहते हैं। तो एबीएस टेक्नोलॉजी आजकल आपको ये जो है गाड़ियों में देखने को मिली जा रही है। तो ये आप जो है ये वाला व्हीकल टाटा का जो है आप ले सकते हैं अगर आपको जो है और अच्छी टेक्नोलॉजी चाहिए। और साथ ही साथ अगली चीज़ क्या है, आप जो है वेदर कंडीशन कहीं भी अगर आप प्लान कर रहे हैं, कहीं भी आप जो है सामान ले जाने का प्लान कर रहे हैं, आजकल फ़ोन हर किसी के पास है, तो वेदर फोरकास्ट आप पहले ही देख सकते हैं कि आगे वाला जो है अगले दिन का मौसम क्या रहने वाला है, कितनी जो है यहाँ पे ठंड रहेगी, कितना कोहरा, ये सारी कुछ चीज़ें आपको जो है उसके अकॉर्डिंग जो है आपको प्लान कर लेनी है कि आपको जो है कोहरा कितना मिलेगा। फिर कई बार जो है आपको जो है काफ़ी हवाएं जो है आपके जो है कह सकते हैं ना ड्राइविंग स्टाइल को बहुत इफ़ेक्ट करती हैं। तो मेन चीज़ आपको जो है मौसम का भी ध्यान रखना है कहीं भी अगर आप जो है जा रहे हो, खासकर Winters के टाइम में। और इसके बाद अगली चीज़ जो रहती है मेन खासकर जो है ये ब्लैक आइस। ब्लैक आइस आपको जो है खासकर पहाड़ों वाले एरिया में बहुत देखने को मिलेगी, जहां जीरो डिग्री के आसपास जो है टेम्परेचर चले जाता है। एक तरह की रोड पे जो है आपकी जो है ब्लैक ट्रांसपेरेंट लेयर्स ही आपको जो है आपको देखने को मिलती है, लेकिन वो दिखती नहीं है। तो अक्सर जो है ऐसी जो है रोड कंडीशनों में सबसे ज़्यादा इंसिडेंट पहाड़ों में हमें देखने को मिलते हैं। तो कोशिश करें जब जो है आप प्रॉपर जो है धूप निकल आए, ब्लैक आई ब्लैक आइस जो है प्रॉपर जो है चली जाए, तो तभी जो है गाड़ी अपनी जो है आप जो है बढ़ाना स्टार्ट करें, तभी जो है जाने का प्लान करें। इसके बाद जो आपके पास व्हीकल है, जो भी Commercial vehicle है, उसकी प्रॉपर आपको जो है इंस्पेक्शन, मेंटेनेंस जो भी रहता है उसका टाइम टू टाइम, जैसे कि इंजन ऑयल चेक करना, टायर प्रेशर चेक करना, कूलेंट चेक करना, ये प्रॉपर वैसे तो करना ही चाहिए। खासकर फिर Winters के टाइम में आपके पास जो है थोड़ी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, क्योंकि ठंडों का टाइम होता है, ईजिली आपको जो है यहाँ पे शॉप्स भी जो है रात के टाइम में जल्दी बंद हो जाती हैं शाम के टाइम में। तो आपको ये चीज़ प्रॉपर जो है यहाँ पे चेक करनी है। साथ ही साथ टाटा मोटर्स का फ्लीटेज ऐप जो कि बहुत ही अच्छे खासे फीचर्स के साथ में आता है, आपको जो है रियल टाइम सर्विसिंग अलर्ट और साथ ही साथ जो है आपके जो है सर्विस ट्रैक, ये सारे जो है रिकॉर्ड इसमें आपको देखने को मिलते हैं। तो ये ऐप आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपने अब भी नहीं करा है, आपके पास कोई भी टाटा मोटर्स का जो है यहाँ पे कोई भी Commercial vehicle है तो आप इसको जो है डाउनलोड कर सकते हैं। अगली चीज़ प्रॉपर डिस्टेंस। डिस्टेंस जो है खासकर ठंडों के टाइम में जो है अपनी जो है व्हीकल का दूसरे व्हीकल से प्रॉपर जो है बनाए रखना ज़रूरी है, क्योंकि सबसे पहले तो जो है Winters के टाइम में देखो फॉग ही आपके जो है यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे फॉग कंडीशन रोडों पे बहुत देखने को मिलती है। तो इससे क्या है, जितनी आप जो है थोड़ी डिस्टेंस ऐसी बना के चलिए जिससे कि कभी कभार सडन ब्रेकिंग अप्लाई करनी पड़ जाती है, तो उससे आप थोड़ा बच सकते हैं। और बहुत बार आपको जो है क्या ऐसी जो है आपको जो है बर्फीले आपके जो है यहाँ पे रोड़े मिलते हैं, कभी बर्फ़ में आपको जो है आपको गाड़ी चलानी पड़ती है, तो ऐसे में तो आप जो है दो से तीन गाड़ी का जो है आप पूरा जो है डिस्टेंस बना के चलें, क्योंकि ऐसी जो है रोडों पे कई बार ब्रेक लगने के बाद भी जो है गाड़ी स्किड करती है। तो प्रॉपर आपको जो है यहाँ पर उससे इतनी जो है डिस्टेंस बनानी है जिससे कि बाई चांस स्किड भी होती है गाड़ी तो आप थोड़ा जो है बहुत उससे अच्छा खासा जो है बच सकें। और साथ ही साथ जब अगर आपको जो है ज़रूरत ना हो ओवरटेकिंग या फिर अपनी जो है लेन चेंज ना करें, क्योंकि ये Winters के टाइम में थोड़ा सा जो है ज़्यादा रिस्की रहता है।
क्योंकि फॉगी कंडीशन ज़्यादा रहती है, स्लिपरी कंडीशन ज़्यादा रहती है रोड की, तो ओवरटेकिंग जो है जब ज़रूरी है तभी करें, वरना जो है अपनी लाइन में आप आराम से चलते रहें। तो ये कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स Winters के टाइम में जो है आपकी जो है ड्राइविंग स्टाइल को, आपके Commercial vehicle जो हैवी Commercial vehicle आप चला रहे हैं Winters के टाइम में, वो आप एक सेफली तरीके से इन टिप्स एंड ट्रिक्स से जो है आप जो है चला सकते हैं। और बाकी आपको जो है ज़रूरी जो चेकलिस्ट्स हैं वो आपको जो है डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक देखने को मिल जाएगा। यही थी दोस्तों आज की Video, मिलते हैं एक और ऐसी नई Video के साथ में।